मुकतार अंसारी की मौत के बाद बांदा जेल में कैदियों में हडकम्प क्यों मचा हुआ है? क्यों बांदा जेल की कैदी खाना खाने से डर रही है? क्यों वो रोटी को सिर्फ टमाटर में नमक लगा कर खा रही है? ये इस वक्त सबसे बड़ा सवाल है आपको बताएं कि कैदी एक दूसरे से बात नहीं कर रही है जादा हस नहीं रही है बोल नहीं रही है यहां तक कि वहाँ पर जेल की सुरक्षा तो बढ़ा दी गई है पुलिस सुभा और शाम दोनों समय फ्लाग मार्च कर रही है मुक्तार अंसारी गांग्स्टर जिसकी मौत होती है और हार अटाइक उसको आता है हिरदे गती उसकी रुख जाती है जिस वजह से उसकी मौत होती है लेकिसे मुक्तार अंसारी के परिवार ने आरोप लगाया कि उसको धीमा जहर दिया गया मुक्तार को जेल में जहर दिया गया धीरे धीरे उसकी तब्यत बिगरती चले गए और आखिरकार उसकी मौत हो गए ये परिवार वालों ने सवाल खड़े कि और हमने देखा कि जब मुक्तार अंसारी की मौत होती है उसके बाद जेल अधिक्षक को जान से माने की धंकी मिलती है पंदरा सेकेंड का वो ओडियो भी वाइरल होता है और शुरुवाती जाच में ये बात सामने आती है कि वो कॉल उत्रा खड़ से आया था अब आप ये समझे कि सुरक्षा तो वहाँ पर पुखता है मुक्तार अंसारी के जो परिवार के लोग हैं वो धीमा जहर दिये जाने की बात तो कर रहे थे लेकिन पुलिस द्वारा इस बात का खंडन किया गया जो अस्पताल प्रशासन है मेडिकल रिपोर्ट भी जारी की गई क्योंकि आपको बताएं कि मुक्तार अंसारी जो की गांग्स्टर था फिर नेता बना और वो धाई साल से बांदा जेल में बन था इसे पहले वो पंजाब की रोपर जेल में था जहां पर फिर भी वो अपनी गतिवीधियों को अंजाम देता था लेकिन जब से वो बां कि जब वो यह सब करते हैं तो फिर अपनी लाके में मसीहा बन जाते हैं कुछ काम कर देते हैं गरीबों की मदद कर देते हैं ताकि वो अपने काले कारणामों को छुपा पाएं लेकिन अब आप यह समझें कि बांदा जेल में जब से आया मुक्तार अंसारी उसकी तबियत दीरे धीरे खराब होती चली गए इससे पहले भी हमने देखा कि जब उसकी मौत होती है उससे कुछ दिन पहले वो डॉक्तर को दिखाता है उसकी तबियत खराब होती है और वकायदा जो मेडिकल रिपोर्ट सामने आये कि कि कितने बार वो डॉक्तरों के पास गया 20 से अध क्यों नहीं खा रहे हैं ये इस वक्त बड़ा सवाल है कि वह ऐसा क्यों कर रहे हैं जेल का खाना कब तक नहीं खाएंगे उनको यह डर है या यस मुगालते में हैं कि उनको भी धीमा जहर दिया जा रहा है हाला कि अस्पिताल प्रशासन की तरफ से या फिर आफ जेल प्रश कड़े सुरक्षा घेरे में था हर वक्त CCTV कामरे से निगरानी होती थी उसकी हर गतिवीधी पर नजर रखी जाती थी और उसकी मौत हाट अटेक से हुई है यह पोस्त मौटम रिपोर्ट में भी साफ हो चुका है फिर भी उसके परिवार वाले सवाल उठा रही हैं और इस बात झाह को कि था है कि आप अगले से घंडा प्रोशाइव भी बाती जाज्ता पर रही है कि अब। झाहले से घंडानी है कि वाले से वसकी है उसे निग्ड़दी टना हुआ है यह बूदीर में जरागना हुआ है।